iftekhar हिंदी फिल्मों का वो पुलिस ऑफिसर जिसे वर्दी में देखकर लगता था मानो सच में कोई पुलिस अफसर फिल्मों में काम करने आ गया हो। पुलिस की वर्दी में इनसे ज्यादा हैंडसम शायद ही कोई और दूसरा कलाकार दिखा हो। कभी ये पुलिस इंस्पेक्टर बनते थे तो कभी पुलिस कमिश्नर, लेकिन बहुत ही कम लोगों को पता है कि अपने फिल्मी करियर की शुरुआत में ये कुछ फिल्मों में हीरो भी बने थे। ये केवल एक एक्टर ही नहीं बल्कि एक शानदार चित्रकार भी थे। Kissa TV पर आज पेश है Sayeedana Iftekhar Ahmed Shareef यानी iftekhar की biography. iftekhar साहब फिल्मों में कैसे आए और इनकी जिंदगी का सफर कैसा रहा, ये पूरी कहानी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। iftekhar साहब का जन्म हुआ था 26 फरवरी 1922 को Jullundur में, लेकिन चूंकि इनके पिता Kanpur में एक कंपनी में अच्छी पोस्ट पर काम करते थे तो इनका बचपन Kanpur में ही गुजरा। Kanpur से मैट्रिक पास करने के बाद iftekhar ने लखनऊ कॉलेज ऑफ आर्ट्स का रुख किया और यहां से इन्होंने चित्रकला में डिप्लोमा हासिल किया। चित्रकला इनके बचपन का शौक था, सो इन्होंने अपना वो शौक तो पूरा कर लिया, लेकिन अभी एक शौक और था जो बचपन से ही इनके साथ चल रहा था। वो शौक था गाने का शौक। iftekhar को गाना बेहद पसंद था। मशहूर गायक के एल सहगल उनके पसंदीदा गायक थे और वो गायकी में के एल सहगल की तरह ही नाम कमाना चाहते थे। iftekhar का गाने का स्टाइल भी काफी हद तक के एल सहगल जैसा ही था। ये वो वक्त था जब भारत में म्यूजिक इंडस्ट्री का एपिसेंटर कोलकाता हुआ करता था। देश की तमाम बड़ी म्यूजिक कंपनियां कोलकाता में ही थी, इसीलिए 20 साल की उम्र में iftekhar साहब Calcutta यानी कोलकाता चले गए। कोलकाता पहुंचकर ये पहुंचे एचएमवी म्यूजिक कंपनी के ऑफिस। वहां इनकी मुलाकात हुई उस दौर के दिग्गज म्यूजिशियन कमल दास गुप्ता से, जो कि एचएमवी में नौकरी किया करते थे। कमल दास गुप्ता ने इनका ऑडिशन लिया और वो इनकी गायकी से काफी प्रभावित हुए। iftekhar साहब ने एचएमवी के लिए दो गानों का एक एल्बम रिकॉर्ड किया। इसके बाद ये Kanpur वापस आ गए। कोलकाता से लौटे हुए iftekhar साहब को अभी कुछ ही दिन हुए थे कि इन्हें एक टेलीग्राम मिला। ये टेलीग्राम इन्हें एमपी प्रोडक्शन ने भेजा था। टेलीग्राम में संदेश था कि जितना जल्दी हो सके iftekhar कोलकाता आ जाएं। हुआ कुछ यूं था कि iftekhar साहब का ऑडिशन लेने वाले संगीतकार कमलदास गुप्ता ने एमपी प्रोडक्शन की फिल्म जवाब का म्यूजिक तैयार किया था। कमलदास गुप्ता iftekhar साहब की साफ जुबान और इनकी पर्सनैलिटी से बेहद प्रभावित थे। उन्होंने ही एमपी प्रोडक्शन में iftekhar साहब को एक्टर की हैसियत से नौकरी देने की सिफारिश की थी। कमलदास गुप्ता की सिफारिश पर ही एमपी प्रोडक्शन ने iftekhar को वो टेलीग्राम भेजा था। इस वक्त तक सईदा नाम की Kanpur की एक लड़की से शादी के लिए iftekhar साहब का रिश्ता तय हो चुका था, लेकिन Calcutta में मिल रहे मौके को वो छोड़ना नहीं चाहते थे, इसीलिए शादी को कुछ दिनों के लिए टालकर वो Calcutta आ गए और एमपी फिल्म्स में नौकरी करने लगे। कई दिन गुजर गए और iftekhar साहब की फिल्म की शूटिंग शुरू ही नहीं हो पाई। इसी बीच iftekhar साहब जिस बिल्डिंग में रहते थे उसी में रहने वाली हना जोसेफ नाम की एक लड़की से इन्हें इश्क हो गया, जो कि एक यहूदी लड़की थी। इश्क और परवान चढ़ा तो iftekhar साहब ने हना से शादी कर ली और उनका नाम बदलकर रेहाना अहमद कर दिया। सन 1944 में iftekhar की पहली फिल्म रिलीज हुई थी। इस फिल्म का नाम था तकरार। हालांकि ये फिल्म आर्ट फिल्म्स कोलकाता के बैनर तले रिलीज हुई थी, ना कि एमपी प्रोडक्शन के, जिसमें नौकरी करने iftekhar साहब Kanpur से कोलकाता आए थे। इस फिल्म में iftekhar साहब की हीरोइन थी जमुना, जो कि उस जमाने में बड़ी स्टार थीं। अगले साल यानी 1945 में iftekhar साहब की दो और फिल्में रिलीज हुई। एक थी घर, जिसमें एक बार फिर से जमुना इनकी हीरोइन बनी। दूसरी थी राजलक्ष्मी और इस फिल्म में इनकी हीरोइन थी कानन देवी। राजलक्ष्मी फिल्म से ही तलत महमूद ने बॉलीवुड में बतौर गायक और अभिनेता अपने करियर की शुरुआत की थी। 1946 में iftekhar साहब की बेटी Salma पैदा हुई। अगले साल यानी 1947 में इनकी दूसरी बेटी पैदा हुई, जिसका नाम रखा गया सईदा। 1947 में ही ऐसा क्यों और तुम और मैं नाम से इनकी दो और फिल्में भी रिलीज हुई। इन फिल्मों में भी ये हीरो थे। लेकिन जब भारत का बंटवारा हुआ तो iftekhar साहब के माता-पिता, भाई-बहन और कई दूसरे सगे संबंधियों ने पाकिस्तान जाने का फैसला किया, जबकि iftekhar अपने परिवार के साथ भारत में ही रहे। हालांकि दंगों की वजह से इन्होंने कोलकाता छोड़कर Mumbai आने का फैसला किया। 1948 में ये कोलकाता से Mumbai आ गए और खार इलाके में मौजूद एक होटल में इन्होंने Mumbai में अपना पहला ठिकाना बनाया। इस होटल का नाम था होटल एवरग्रीन। Mumbai आने के बाद एक बार फिर से iftekhar को संघर्ष के दौर से गुजरना पड़ा। पैसे की तंगी आ गई थी। हालात ये थे कि कई दफा घर में खाने के लिए भी कुछ नहीं होता था। मजबूरी में iftekhar साहब की पत्नी हना जोसेफ उर्फ रेहाना अहमद को भी एक कंपनी में सेक्रेटरी की हैसियत से काम करना पड़ा। दूसरी तरफ iftekhar साहब को फिल्मों में जो भी छोटा-मोटा काम मिल रहा था वो उसे कर रहे थे, लेकिन इनकी किस्मत बदलनी उस दिन शुरू हुई जब ये Bombay टॉकीज में महान अभिनेता अशोक कुमार से मिले।
हुआ कुछ यूं कि एक बार कोलकाता में अभिनेत्री कानन देवी ने iftekhar साहब को अशोक कुमार से मिलवाया। अशोक कुमार को जब पता चला कि iftekhar एक बड़े उम्दा चित्रकार हैं तो उन्होंने iftekhar साहब से चित्रकारी सीखने की ख्वाहिश जताई। फिर जब Mumbai में अशोक कुमार iftekhar साहब से मिले तो उन्होंने आखिरकार पेंटिंग सीख ही ली। अशोक कुमार उम्र में iftekhar से काफ़ी बड़े थे, लेकिन वो हमेशा iftekhar साहब को पेंटिंग में अपना गुरु मानते रहे। अशोक कुमार की मदद से ही iftekhar को कई फिल्मों में काम मिला। 1950 और 1960 के दशकों में iftekhar साहब ने तकरीबन 35 फिल्मों में काम किया, लेकिन इन्हें वो पहचान नहीं मिल पा रही थी जिसकी तलाश हर एक्टर को होती है। मगर फिर उन्नीस सौ उनहत्तर में वो फिल्म आई जिसने सही मायनों में पूरी तरह से iftekhar साहब की किस्मत को बदल कर रख दिया। ये फिल्म थी बी आर फिल्म्स की इत्तेफाक। इत्तेफाक वो पहली फिल्म थी जिसमें पुलिस ऑफिसर के रोल में इन्होंने कमाल कर दिया। हालांकि इस फिल्म से पहले भी ये कुछ फिल्मों में पुलिस वाले के रोल में दिख चुके थे, लेकिन इस फिल्म में पुलिस की वर्दी में ये जितने हैंडसम दिखे थे इससे पहले कभी नहीं दिखे थे। इस फिल्म के बाद से iftekhar साहब की किस्मत एकदम से बदल गई और इनके पास फिल्मों में काम ही काम आने लगा। बढ़िया काम आया तो बढ़िया पैसा भी आया और आखिरकार खार में इन्होंने अपना खुद का एक फ्लैट खरीद लिया। iftekhar साहब अपनी कामयाबी का श्रेय हमेशा अशोक कुमार को देते थे। वो कहते थे कि ये अशोक कुमार ही थे जिनकी मदद से बी आर फिल्म्स में उन्हें एंट्री मिली थी। इत्तेफाक की कामयाबी के बाद iftekhar को एक से बढ़कर एक कई फिल्में मिली और इन्होंने भी कई बड़ी-बड़ी फिल्मों में काम किया। तकरीबन 50 साल लंबे अपने फिल्मी करियर में iftekhar साहब ने लगभग 300 फिल्मों में काम किया। साल 1955 में रिलीज हुई दिलीप कुमार की यादगार फिल्म देवदास में iftekhar साहब भी थे। ये फिल्म में दिलीप कुमार यानी देवदास के लालची भाई द्विजादास के किरदार में दिखे थे। 1930 के दशक के आखिरी सालों में अपना करियर शुरू करने वाले iftekhar साहब की आखिरी फिल्म थी काला कोट, जो कि साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई थी। हालांकि इनकी आखिरी रिलीज फिल्म थी यार मेरी जिंदगी, जो कि साल 2008 में रिलीज हुई थी और ये फिल्म काफी लेट रिलीज हुई थी। इस फिल्म की रिलीज के वक्त iftekhar साहब को दुनिया छोड़े हुए 12 साल बीत चुके थे। बात अगर इनकी निजी जिंदगी के बारे में करें तो iftekhar साहब के परिवार के अधिकतर सदस्य उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के विभाजन के वक्त ही पाकिस्तान जा चुके थे, लेकिन अपने परिवार के सदस्यों से इनका संपर्क हमेशा बना रहा। इनके छोटे भाई जिनका नाम इम्तियाज अहमद था, वो भी इनकी तरह ही एक्टर थे और पाकिस्तान में टीवी का जाना पहचाना चेहरा थे। इनके छोटे भाई Mushtaq Ahmed Pakistan international airlines में कार्यरत थे। हालांकि रिटायर होने के बाद वो अमेरिका सेटल हो गए थे। इनकी इकलौती बहन का नाम शमीम था और वो पाकिस्तान के कराची शहर में रहती थी। पाकिस्तान में इनके पिता ने एक और शादी की थी और उस शादी से इनके पिता को एक बेटा भी हुआ था, जिसका नाम था Iqbal Ahmed। Iqbal Ahmed और उनकी पत्नी डॉक्टर थे और अमेरिका में रहते थे। Iftekhar साहब कभी-कभी अपने भाइयों से मिलने पाकिस्तान जाते थे और अपने परिवार को भी साथ ले जाते थे। एक इंटरव्यू में iftekhar साहब की बड़ी बेटी Salma ने बताया था कि पाकिस्तान के रावलपिंडी शहर में एक बार उनकी मुलाकात सईदा नाम की उस लड़की से भी हुई थी, जिससे पहले iftekhar साहब का रिश्ता तय हुआ था। सईदा iftekhar साहब से मोहब्बत करती थी और उनकी याद में वो आजीवन कुंवारी रही थी। iftekhar साहब की छोटी बेटी का नाम भी सईदा ही था और उनकी शादी Mumbai में हुई थी। सईदा को कैंसर हो गया था। कैंसर से लड़ते हुए 7 फरवरी उन्नीस सौ पंचानवे को सईदा की मौत हो गई थी। बेटी की मौत का सदमा iftekhar साहब बर्दाश्त नहीं कर पाए और लगभग एक महीने बाद यानी 1 मार्च उन्नीस सौ पंचानवे को iftekhar साहब ने भी दुनिया को अलविदा कह दिया। Iftekhar साहब की बड़ी बेटी Salma की बात करें तो साल उन्नीस सौ चौंसठ में उन्होंने Bipin Chandra Jain से शादी की थी। Bipin Chandra Jain देहरादून के अमीर खानदान से ताल्लुक रखते थे और एक्टर बनने Mumbai आए थे। Salma और Bipin Chandra Jain ने लव मैरिज की थी। Salma के पति Bipin Chandra Jain के दादा का नाम राय बहादुर उग्रसेन जैन था और वो देहरादून के मशहूर बिजनेसमैन थे। राय बहादुर उग्रसेन जैन देहरादून नगर पालिका के चेयरमैन भी रह चुके थे। Bipin Chandra Jain से शादी करने के बाद Salma उनके साथ देहरादून चली गई और एक कॉलेज में अंग्रेजी टीचर की हैसियत से काम करने लगी। Salma के दो बच्चे हुए, एक बेटा और एक बेटी। इनकी बेटी की शादी हो चुकी है और वो लंदन में रहती हैं। इनके बेटे का नाम Vishal Jain है और वो इनके साथ Mumbai में ही रहता है। हालांकि Vishal Jain देहरादून में अपने पिता के साथ भी वक्त गुजारते हैं। दरअसल शादी के 15 साल बाद Salma और Bipin Chandra Jain तलाक लेकर अलग हो गए थे, जिसके बाद से ही Salma Mumbai में रहती हैं। बात अगर Salma की मां यानी iftekhar साहब की पत्नी हना जोसेफ उर्फ रेहाना अहमद के बारे में करें तो लगभग 90 साल की उम्र में साल 2013 में वो भी ये दुनिया छोड़कर चली गई। बेशक हिंदी फिल्मों में पुलिस ऑफिसर के रोल्स में एक से बढ़कर एक एक्टर नजर आए हैं और हर किसी की अपनी अलग खासियत रही है, लेकिन iftekhar साहब जैसा पुलिस ऑफिसर हिंदी सिनेमा में शायद ही कोई दूसरा नजर आ पाएगा। Kissa TV iftekhar साहब को याद करते हुए उन्हें नमन करता है और हिंदी सिनेमा में उनके योगदान के लिए उन्हें सैल्यूट करता है। जय हिंद।